आज हम पढ़ने वाले हैं लवसेट मेथड के बारे में लवसेट मेथड क्या होता है चले बेखते हैं लवसेट मेथड नौर्मरी जो बेबी के आम्स रहते हैं वो फ्लेक्स रहते हैं इस कंडिशन में मदर की वोम में जब बेबी रहता है तो उसके जो हाथ होते हैं वो इस हुए फैक्स हां रहते हैं विसके चैस्ट पे या तो हैडिके साइड पर होंगे या फिर एडिके पीछे उत्के दोनों हाथ गए होते हैं तो उसकी डिलीवरी हम कैसे करेंगे इसी मेधड को बोलते हैं लवसेट मेधड मतलब लवसेट मेधड यूज किया जाता है एक्सेंडेड आम को डिलीवर आउस करवाने के लिए तो सबसे पहले फिमॉरो पैल्विक ग्रिप का यूज करते हैं हम इसमें कैसे ये देखेए तो फिमॉरो पहले ये दोनु बेवी के आम्स है और ये उपर हसे वहें extended है आपको दिख रहा होगा बेवी के कहां पे हैं? साइड पे हैं दोनु आम्स तो हम सबसे पहले क्या करेंगे फिमॉरो पहल्वी ग्रिप की हेल्प से ग्रैस्प कर लेंगे बेवी को और थम्स भी parallel to the vertebral column और अपने थम्स को दोनु थम्स को parallel होने की ये vertebral column के parallel है बराबर में तो हमारे दोनु थम्स हमने femoral pelvic grip बना लिया और दोनु थम्स हमारे जो हमारा vertebra है उसके parallel है अब क्या करेंगे next अब इसको 180 degree हम rotate करेंगे 180 degree rotate किया हमने baby को और baby आ गया इस तरीके से anterior side पे baby का face और chest आ गया देख लिया आपने और जैसे ही anterior side पे आया आपको दिखरा होगा posterior वाला arm बाहर निकल लिया हमने क्या बोला कि rotate करेंगे 180 degree posterior arm को deliver करने के लिए तो पहले baby rotate किया 180 degree पूरा ऐसे rotate किया अब baby आ गया कुछ इस तरीकी से और जैसे ही आगे की तरफ आया तो posterior arm उसका निकल गया तो इसको 180 degree करने के बाद हमारा एक arm तो निकल गया posterior arm अब anterior arm को कैसे निकालेंगे देखें anterior arm को निकालने के लिए दुबारा से reverse इसको उल्टा क्या करेंगे reverse ली rotate करेंगे कैसे इस तरीके से rotate किया हमने दुबारा से ऐसे और उसका दूसरा arm भी क्या हुआ anterior वाला भी निकल गया तो इस तरीके से दोनु आम्स निकल गये इसको हम बोलते हैं love set method जो की extended arms के लिए use किया जाता है thank you